तो दोस्तों, मैं हूं RAJVEER SAGAR, आप देख रहे हो मेरे YouTube channel ARV Brothers। तो भाई आज मैं आपको बताऊंगा सुपर स्प्लेंडर गाड़ी की सर्विस कैसे करते हैं। ये वीडियो दो पार्ट में होगी क्योंकि इस वीडियो में मैं डीपली चीज़ें बताऊंगा और ए टू जेड सारी जानकारी आपको दूंगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही बात बोलूँगा, चैनल सब्सक्राइब, साथ ही वीडियो को लाइक और साथ में शेयर कर देना यार। स्टार्ट करते हैं। हीरो की सुपर स्प्लेंडर ये हमने लिफ्ट पे लगा दी है, हाइड्रोलिक लिफ्ट है हमारी, और इसको हमने लगा के सेफ्टी के पर्पज़ पर हमने इसका लॉक लॉक कर दिया है गेट वाल से, और यहाँ इसको लॉक कर दिया है। हमने लिया है एक मग ऑयल निकालने वाला और साथ में एक ट्रे और एक एक्स्ट्रा ट्रे, ताकि उसमें ऑयल के अलावा, मतलब ये एक एक्स्ट्रा ट्रे को आपको पता ही होगा किस लिए होती है, सामान रखने के लिए। ओके, ये है हमारा ऑयल का मग जिसमें हम ऑयल निकालेंगे, और ये है हमारे कुछ टूल्स। ये जो टूल्स आप देख रहे हो, इस टूल्स में मैं आपको बता देता हूँ, ये स्क्रू ड्राइवर है टू इन वन, दोनों साइड का है ये फ्लैट और फोर साइड फोर साइड का जो मुंह होता है उसका चार मुंह का पेचकस जिसे कहते हैं ज़्यादातर वो। और ये है हमारा सोलह और सत्रह का रिंग पाना जो अटैच है, सोलह और सत्रह का रिंग पाना, ये बहुत काम आएगा हमारे। और ये है हमारी जो की है, ये है हमारा की चौदह और सत्रह की, तेरह और सत्रह। और ये है हमारी एक चाबी जिसको हम बोलेंगे बारह और तेरह की चाबी है। और ये है हमारी टी टॉमी, दस की टी टॉमी है, और एक है हमारी आठ की टी टॉमी, और ये है हमारा अट्ठारह और उन्नीस का रिंग पाना, और ये है हमारा इक्कीस तेईस का रिंग पाना, और उसके अलावा बारह तेरह का रिंग पाना, और एक प्लग पुलर। ओके, ये सारा सामान है। और ये सारा सामान कहाँ कब कैसे यूज़ होगा ये मैं आपको बता दूंगा। हाँ, इतना मैं कह सकता हूँ, ये जो बाइक आप देख रहे हो सामने और ये जो औजार आप देख रहे हो, इस बाइक की सर्विस इस औजारों से कर सकते हो आराम से, बिना किसी टेंशन के। सत्रह नंबर का रिंग पाना लेकर ऑयल का बोल्ट हम ये जो आप देख रहे हो सामने, ये हम ओपन कर देंगे, बाहर निकाल देंगे। सत्रह नंबर के रिंग पाने से ये बोल्ट हम फटाफट खोल देते हैं और इसका ऑयल निकाल लेते हैं। तो ये चीज़ें मैं आपको बताऊंगा धीरे धीरे और आपको कुछ समझ में आएगी चीज़ें। हमारा जो ऑयल है जब तक निकल रहा है इसको हम निकलने देंगे और इसको हम नहीं छेड़ेंगे। और ये है हमारा साथ में ऑयल का नट, मैं आपको दिखा देता हूँ। ऑयल के नट में इसमें मैग्नेटिक सिस्टम नहीं होता है जैसे कि और बाइकों में होता है। इसमें सिंपल ऑयल का नट एक होता है लोहे का, तो इसको हम नहीं छेड़ेंगे, इसको साफ़ बाद में साफ़ करेंगे। और जब तक हमारा ऑयल का नट खुल रहा है, ऑयल निकल रहा है, तो जब तक हम इसका एयर फिल्टर बाहर निकालेंगे। एयर फिल्टर के लिए हमें एक ये वाला स्क्रू ओपन करना पड़ेगा चार मुँह का, और एक ये वाला स्क्रू ओपन करना पड़ेगा। इन दो के इसके अलावा हमें कुछ भी खोलने की ज़रूरत नहीं है, एक ये और एक वो दूसरा वाला। तो फटाफट से हम एक फोर मुँह की साइड का एक पेचकस लेंगे और ये वाला जो स्क्रू आप देख रहे हो ये ओपन करेंगे, और उसके बाद हम जो छोटा वाला स्क्रू है वो ओपन करेंगे।
हमें सीट खोलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस बाइक के अंदर। काफ़ी सारे लोग होते हैं सीट खोलने के लिए परेशान होते हैं फालतू में, तो ऐसा नहीं खोलने की ज़रूरत है। साइड कवर को बाहर की तरफ खींचेंगे और निकाल देंगे साइड कवर। ये हमारा साइड कवर बाहर आ चुका है। इसको सेफ्टी के तरीके से हम इसको साइड में रख देंगे, हालांकि साइड कवर को साइड में रखा जाएगा। <laughs> और ये हमारे जितने भी बोल्ट आप देख रहे हो, एक दो तीन और एक चार एक पाँच, ये पाँच जो आप पेज देख रहे हो, पेज चार मुखे, ये हम खोल लेंगे। हमारा जो एयर फिल्टर है, ये बॉक्स है हमारा एयर फिल्टर, तो इस पेज को फटाफट से खोलते हैं, वीडियो को थोड़ा आगे करते हैं और सारे पेज हमारे खुल चुके हैं। तो ये जो पेज आपने खोल दिए हैं और ये हमारा फिल्टर बॉक्स बाहर आ चुका है। और देखो इसका जो कवर है इतना गंदा है, डस्ट ज़्यादा है इसके अंदर, कैसे क्लीन करना है बताऊंगा। फिल्टर को हम इस साइड से ऐसे करके निकाल लेंगे जिस तरीके से मैंने निकाला है। और ये हमारा फिल्टर है। हालांकि ये फ़िल्टर ख़राब है, बट मैं आपको इस तरीके से फिट करना सिखाऊंगा, किस तरीके से आपको साफ़ करना ये भी बताऊंगा। और आप चाहो तो इस फ़िल्टर को चला भी सकते हो क्लीन करके। ओके, तो हम देख रहे हो, हम आपको दिखा देते हैं कि ये देखो सामने कितना डस्ट है। तो हम इसके अंदर सबसे पहले एयर लगाएंगे ताकि जो धूल है वो निकल जाए सारी। तो एयर लगाने से पहले एक चीज़ आपको बता देता हूँ, आपको फेस पे मास्क होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं होगा तो धूल सारी आपके ऊपर आएगी और आपका नुकसान उसमें हो सकता है, आपको हानि हो सकती है उसमें। ओके, अब हम क्या करेंगे, उसमें कपड़ा लगा देंगे ताकि अच्छे से साफ़ हो जाए। उससे पहले हम तरीके से इसको पहले अच्छे से क्लीन कर देंगे एयर से। ओके, क्योंकि देखो कपड़ा हर चीज़ में ज़रूरी होता है। एयर फिल्टर की बात की जाए, एयर फिल्टर को किस तरीके से क्लीन करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। एयर फिल्टर इस तरीके से क्लीन बिल्कुल भी नहीं करना है। ओके, इस तरीके से एयर नहीं मारनी है। अब किस तरह मारनी है ये बता देता हूँ। ये देखो इस तरीके से आपको एयर इसमें लगानी है। कंपनी में भी अगर आप ट्रेनिंग लोगे एयर फिल्टर क्लीन करने की तो भी आपको यही तरीका आपको बताएंगे। और एयर फिल्टर को पकड़ने का तरीका थोड़ा सा इस टाइप से होना चाहिए कि आपके जो गत्ते हैं, फॉर्म का जो सिस्टम है, जो पेपर है वो दबे ना, उस पर दबाव ना पड़े। ओके, तो इसको हम क्लीन कर देते हैं कपड़ा मार के, और इसको क्लीन करने के बाद हम एयर फिल्टर को फिट कर देते हैं। मैं दिखा देता हूँ कैसे फिट करना है आपको। कुछ चीज़ें हैं जो बतानी ज़रूरी है। एयर फिल्टर में कोई उल्टा सीधा नहीं होता, इसको ऐसे भी लगा सकते हो और इसको ऐसे भी लगा सकते हो, जैसे आपका मन है, जैसे आपको दिल कर रहा है, इसको वैसे लगा सकते हो, फिट कर सकते हो। एयर फिल्टर के जो ये जो कवर है लोहे का, इसमें जो पतला दबा हुआ हिस्सा होगा वो आप अंदर की तरफ कर देना। अब ये कैसे करना है, इसके अंदर के पिन को दबाना और ये अंदर की तरफ धक्का दे देना। एयर फिल्टर का जो पेपर देख रहे हो आप, ये पेपर जो है गंदा है, काफ़ी ज़्यादा चेंज होगा। ये सिर्फ मैं आपको वीडियो के पर्पज़ पर दिखा रहा हूँ ताकि आप इसको कैसे क्लीन और कैसे चेंज कर सकते हो। हमने इसका कवर इस तरीके से लगा देना है और इसको लगाने के बाद इसकी वार्सल और इसकी जो पेज है वो ये सारे कंप्लीट करके हमें लगा देने हैं। हमारा एयर फिल्टर कंप्लीट हो जाएगा। एयर फिल्टर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर एयर फिल्टर गंदा होगा तो एवरेज बिल्कुल नहीं देगी, पिकअप बिल्कुल भी नहीं देगी, नहीं देगी गाड़ी, और स्टार्टिंग प्रॉब्लम भी कर सकती है। और गाड़ी में कभी-कभी तो ऐसा भी होगा कि आपका जो ऑयल है वो एयर फिल्टर में आ जाएगा। चैन कवर खोलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है अगर गाड़ी की आप सर्विस करा रहे हो तो। अगर आपने चेन कवर नहीं खोल के साफ़ किया है तो आप अपनी गाड़ी की सर्विस कराना या ना कराना बात एक ही मान लो आप। तो हम इसके दस नंबर के टीटोमी से ये बोल्ट हम बाहर निकाल लेंगे। हम दोनों बोल्टों को खोल लेते हैं दस की टीटोमी लगेगी इसमें। फटाफट से दस नंबर के बोल्ट हम खोल लेते हैं। हमने खोल दिया, चेन कवर नीचे की तरफ खींचना है और आपका चेन कवर बाहर आ जाएगा। ये चेन कवर इतना गंदा ज़्यादा हो चुका है, ये सर्विस के टाइम पर साफ़ होता है। आप चाहो तो इसको पेट्रोल से भी साफ़ कर सकते हो, या अगर आप चाहो तो डीजल से या पेट्रोल के अलावा डीजल, मिट्टी तेल, कार्पेंटर जैसा भी आपको सूटेबल लगे कर सकते हो। ये चेन कवर रबड़ है और इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं। चेन ड्राइव चेन की चेन एडजस्टेड एंड लुब्रिकेंट्स तीस M M and one one four in free play. इसमें फ्री प्ले होनी चाहिए और कितनी होनी चाहिए इसमें साफ दे रखा है लिखा हुआ, बट आपको ऐसा समझ में ना आए तो आप उसके अकॉर्डिंग कर सकते हो। मैं उसको पार्ट टू में बताऊंगा, फर्स्ट पार्ट में आपको मैं काफ़ी चीज़ें बता दूंगा। ये वाला कवर भी हमें खोल देना है, हाफ चेन कवर। अगर हम चेन कवर खोल रहे हैं तो हाफ चेन कवर खोलना में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर हम गाड़ी की सफाई करने के पर ध्यान दे रहे हैं तो सर्विस में ये जो चीज़ें हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। अगर आप नहीं कराओगे तो आगे जाके आपकी गाड़ी में परेशानी ज़्यादा आएगी और ये गंदगी साफ़ करने के लिए ही सर्विस कराना ज़रूरी होता है। मतलब सर्विस कराओ तो यार ये सब चीज़ें तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। एक मैकेनिक से आप कह दो, अगर वो नहीं कर रहा है तो वो करेगा ज़रूर, अगर वो सर्विस अच्छे तरीके से करना जानता है तो। ये जो गंदगी आप देख रहे हो ये सारी की सारी गंदगी सर्विस में निकल जाएगी। हम इसे पेट्रोल से या फिर तारपेन ऑयल से या फिर हम डीजल से वॉश कर सकते हैं। और मैं आपको चेन की बता दूँ, चेन को आपको पेट्रोल से बिल्कुल भी वॉश नहीं करना है। ये जो गंदगी आप देख रहे हो ये सारी की सारी गंदगी हमें साफ़ करनी है, बट डीजल या तारपेन ऑयल से, पेट्रोल से वॉश नहीं करनी है बस। अगर आप चाहो तो डब्ल्यू डी फोर्टी स्प्रे से भी आप क्लीन कर सकते हो, या अगर आप चाहो तो मोटुल का एक चेन क्लीनर आता है उससे भी क्लीन कर सकते हो। आपके पास ऑप्शन बहुत सारे हैं सिर्फ पेट्रोल का छोड़कर। अगर आप पेट्रोल से वॉश करते हो तो आपका उसमें नुकसान है। नुकसान ये है कि पेट्रोल प्रॉपर तरीके से उसकी लुब्रिकेंट्स को ख़त्म कर देता है और उसके अंदर जो है एकदम मतलब घिसावट टाइप की चीज़ें आ जाते हैं, जैसे चेन सेट जल्दी ख़राब होने लगता है और उसमें जो चेन में काफ़ी ज़्यादा बबलिंग की प्रॉब्लम आने लगती है, मतलब ऊपर नीचे ऊपर नीचे होने लगती है चेन। तो ऐसा ना करें। और एक खास मैं बात आपको बता देता हूँ, कपलिंग रबड़। अगर आप गाड़ी चला रहे हो तो घट घट गाड़ी कर रही है, क्लच छोड़ने पर घट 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 ऐसे कर रही है, तो ये जो प्ले आप देख रहे हो ये प्ले नहीं होनी चाहिए। अगर ये प्ले है तो इसका मतलब आपकी गाड़ी में कपलिंग रबड़ ख़राब है। रियर व्हील में रबड़ लगती है, रबड़ ब्लैक कलर की रबड़ होती है, वो रबड़ ख़राब हो जाने पर ये प्ले आती है। वो रबड़ नहीं डाल दोगे प्ले ख़त्म हो जाएगी। अगर इसके बैरिंग की बात की जाए, इसमें तीन बैरिंग होते हैं, स्पॉकेट बैरिंग और पीछे व्हील बैरिंग। इस पॉकेट बैरिंग को चेक करने का जो तरीका होता है वो होता है आपका ये ये देखो, ये इस तरीके से आपको प्ले चेक करनी है। अगर ऐसे करके प्ले आ रही है इस पॉकेट के अंदर तो इसका मतलब आपकी गाड़ी का स्पॉकेट बैरिंग ख़राब है, जिसकी वजह से चेन कट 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 आवाज़ करेगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अगर बात करें स्पार्क प्लग की, तो स्पार्क प्लग खोलने से पहले आप उसको अडाप्टर को प्रॉपर बाहर निकाल लें और उसकी लीड को चेक कर लें ये प्रॉपर लगी है या लूज़ तो नहीं है। अगर लूज़ होगी तो उसे टाइट कर दें घुमाकर, नहीं तो फिर से साइड में रखें, अपने स्पार्क प्लग को खोल सकते हो। स्पार्क प्लग के लिए सोलह नंबर का रिंग पाना लगेगा, जैसे कि आपको पता ही है, और ऑयल के नट के लिए सत्रह नंबर का रिंग पाना लगता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। जितने भी हीरो की गाड़ियाँ हैं, जितनी भी हीरो की गाड़ियाँ न्यू मॉडल में जो आ रही हैं आजकल, उनमें सोलह नंबर का ही रिंग पाना लगता है। अगर ओल्ड मॉडल सी बी जेड की बात की जाए तो उन्नीस में उन्नीस नंबर का रिंग पाना लगता था। ये हमारा प्लग है, इस प्लग की जो ट्यूनिंग है बिल्कुल परफेक्ट है और इसके सी ओ लेवल भी बिल्कुल परफेक्ट है, एवरेज भी बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम दिखाएंगे एन जी के का ये प्लग है, गाड़ी के साथ का ये चेंज नहीं हुआ, इसको साफ़ कैसे करते हैं।
देखो, काफ़ी सारे लोग रेगमाल से क्लीन करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा गलत होता है, रेगमाल से क्लीन नहीं करना चाहिए। अगर आप चाहो तो आप मशीन से साफ़ कर सकते हो, अगर आप मशीन नहीं है तो आप सैंड पेपर से क्लीन कर सकते हो। सैंड पेपर भी रेगमाल ही बोलते हैं, बट ज़ीरो नंबर का या दो नंबर का लेके कर सकते हो। ओके, तो ये जो है हम इस तरीके से इसको घुमाएंगे, रोटेट करेंगे और सबसे पहले सैंड ब्लास्ट देंगे। इसमें दो ब्लास्ट होते हैं, एक एयर ब्लास्ट होता है और एक सैंड ब्लास्ट होता है। सैंड ब्लास्ट आपका जो गंदगी है उसकी स्पार्क प्लग की वो गंदगी काट देगा, और जो एयर ब्लास्ट है जैसे कि अब मैं लगाऊंगा वो गंदगी काटने के बाद उसको अंदर से क्लीन कर देगा एयर लगा के। और उसके प्लग को घुरा घुमाना है आपको। और अब ये देखो प्लग की स्थिति कैसी हो गई है, मैं प्रॉपर दिखाता हूँ। ये देखो, ये प्लग एकदम क्लीन हो गया है, नीट एंड क्लीन। ये प्लग एकदम क्लीन हो चुका है। और ये जो तीन चार चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अभी इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, बट वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, इसीलिए मैं आपको चाहता हूँ नेक्स्ट इसके एपिसोड में बताऊँ। अगर आपको ये वाला एपिसोड, ये वाला पार्ट आपको पसंद आया है तो आपसे एक ही गुजारिश है, इस वीडियो को लाइक करना और साथ में शेयर करना। और एक इंपॉर्टेंट बात और है, वो है आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे और इस वीडियो के दौरान मुझे चैनल पर सब्सक्राइबर मिलेंगे तो मैं इसका पार्ट टू भी इससे अच्छे तरीके से और इसकी डीप नॉलेज के साथ लेके आऊँगा। अपनी नॉलेज को आपके साथ शेयर करने के लिए मुझे बहुत खुशी होती है। आप अगर लेना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। एक सब्सक्राइबर से मुझे बहुत अच्छा लगता है, बहुत खुशी होती है, परिवार बढ़ता है। Thank you so much watching.